जय माता दी बंधुओं, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं धनु राशि के बारे में, संपूर्ण जीवन के बारे में। ये वीडियो बहुत बड़ा हो सकता है, इसलिए इस वीडियो को हमने पांच भागों में डिवाइड किया है और ये इसका एक प्रथम भाग है, पहला भाग है। अगर आप आगे के वीडियोस और देखना चाहते हैं धनु राशि के लिए तो हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, घंटी दबाएं और ऑल ज़रूर सेलेक्ट करें। कमेंट बॉक्स में जय माता दी ज़रूर लिखें। बिना समय गवाए आज का ये वीडियो हम शुरू करते हैं। धनु राशि के व्यक्ति संपूर्ण संसार को प्रेममय देखते हैं। आपकी इच्छा विशिष्ट बनने की रहती है। अपनी इच्छित वस्तु की प्राप्ति के लिए इस राशि वाले सभी से संघर्ष कर सकते हैं। ये समस्याग्रस्त लोगों की ओर अधिक आकर्षित होते हैं, परंतु इनमें समस्या को सरल बना पाने की क्षमता नहीं होती है। साथ ही इनका चुनाव बुद्धिमत्तापूर्ण नहीं होता है, इसलिए आपको सतर्कता और सावधानी से काम लेना चाहिए। किसी भी मान्यता को स्वीकार करने से पूर्व ये उस पर पर्याप्त सोच विचार भी करते हैं, पर मूलतः सत्यान्वेषी होते हैं। ये धार्मिक होते हुए भी परंपरागत धार्मिक रीतियों का पालन कभी नहीं करते। ये एक से दूसरी मान्यताओं, विश्वासों और दर्शनों के बीच संचार करते रहते हैं। ये लोग सदैव ऊंचाई की ओर पहुंचने को प्रयत्नशील रहते हैं। इनकी सहज बोध शक्ति असाधारण होती है। स्वभाव से कूटनीतिज्ञ नहीं होते, परंतु स्पष्ट वक्ता होने के कारण अनजाने में ही दूसरों की भावनाओं को ठेस पहुंचाते रहते हैं। ये लोग बड़े बातूनी होते हैं और शगुन मुहूर्त आदि का भी ध्यान रखते हैं। ये कभी-कभी असाधारण संकटों को भी स्वीकार कर लेते हैं। इनकी अतः प्रेरणा इन्हें स्वतः ही उचित मार्ग की ओर ले जाती है। इस राशि के लोग संकुचित वृत्ति के नहीं होते, वे एक मान्य जीवन दर्शन की खोज में लगे रहते हैं। ये लोग वस्तुओं के सुधार के लिए उत्सुक रहते हैं, परंतु तर्कसंगत व्यवहार अपनाना ही इनके लिए लाभदायक होता है। इनका शरीर स्वस्थ और शक्तिशाली होता है। इस राशि के लोग अपनी भूल पर पश्चाताप प्रकट करने में भी अपना असम्मान समझते हैं। इन्हें संगीत से रुचि होती है, इन्हें भ्रमण करना प्रिय होता है। इस राशि के लोग यानी कि धनु राशि वाले लोग कानून और धुन के पक्के होते हैं, दृढ़ विचार वाले, साहसी, जोशीले और स्पष्टवादी होते हैं। इनकी मस्तिष्क की शक्ति बड़ी तीव्र होती है। कानून प्रतिष्ठा और न्याय का आदर करते हैं। इनका आकर्षक व्यवहार उन्हें सब कुछ प्राप्त करा सकता है। आप लोग विचारशील, धैर्यवान होते हैं। दूसरों के विचारों को चुपचाप सुनते हैं, पर उनकी आलोचना नहीं करते हैं। दूसरों पर पूर्ण विश्वास प्रदर्शन करते हैं, इसलिए दूसरे लोग भी इन पर पूर्ण विश्वास करते हैं। धनुराशि के लोग दूसरों की भावनाओं को ध्यान रखने वाला और दूसरों की सहायता के लिए प्रस्तुत रहने वाले होते हैं। इस राशि का संबंध कूल्हों और जांघों से है। इस राशि का स्वास्थ्य सामान्यतः अच्छा होता है। खान पान की गड़बड़ी के कारण ही उन्हें वात विकार सता सकते हैं। ये लोग खोजी प्रवृत्ति के होते हैं।
और यह प्रवृत्ति बनाए रखनी चाहिए। धनु राशि वालों की सबसे बड़ी कमजोरी भविष्य के लक्ष्य को भूतकाल की स्मृतियों में परिवर्तित कर लेना है। उनकी सबसे बड़ी शक्ति अनुभव से सीखना है। धनु राशि वालों का व्यक्तित्व स्पष्ट, भावुकता, बेचैनी और बौद्धिक उत्सुकता से परिपूर्ण होता है। आप लोग ठोस कार्यों के इच्छुक होते हैं। धनु राशि का बृहस्पति ग्रह से निकट का संबंध है। इस कारण इस राशि के जातकों के लिए भाग्यशाली दिन गुरुवार होता है। इस दिन आप लोग विशेष प्रसन्न रहते हैं। आपके लिए रविवार शुभ, सोमवार मध्यम, मंगल, शुक्र और शनिवार के दिन अशुभ होते हैं। जिस दिन कुंभ राशि का चंद्रमा हो उस दिन आपको महत्व का कार्य प्रारंभ नहीं करना चाहिए। धनु राशि वाले व्यापार धंधा स्वयं करें तो उत्तम रहता है। भागीदारी में परेशानी उठाना पड़ती है। ये इज्जत को संभाल कर चलते हैं और धन से अधिक मानते हैं। यह हमेशा उद्योग में लगे हुए देखे जाते हैं। जब साढ़े साती चलती है तब आर्थिक हानि उठानी पड़ती है। इन्हें वस्त्र, ऊनी कपड़ों और खेल के सामान के निर्माता के रूप में अधिक सफलता मिलती है। इन्हें किसी एक व्यवसाय को चुनकर उसी में निरंतर लगे रहना चाहिए। बार-बार व्यवसाय से इन्हें सफलता नहीं मिल सकेगी। धनु राशि वालों के लिए पीला, हल्का आसमानी, हल्का हरा, गुलाबी, जामुनी रंग भाग्यशाली रंग होते हैं। इन रंगों के वस्त्र पहनने से मानसिक शांति बनी रहती है। जेब में हमेशा पीले रंग का रुमाल रखने से लाभ होता है। अपने कपड़ों में मुख्य रूप से पीला, हल्का आसमानी रंग को किसी न किसी रूप में आपको अवश्य चुनना चाहिए। धनु राशि वालों की लोगों को, व्यक्तियों को पत्नी संतोषी, गुणवान, परिश्रमी, शांत और भाग्यवती प्राप्त होती है। वैवाहिक जीवन सुखी रहता है। धनु राशि के पुरुष नारी को नारीत्व का अनुभव कराते हैं। ये स्त्री से महान बनने की आशा रखते हैं और निर्णयात्मक ढंग से काम करने वाले होते हैं। इन्हें संकुचित विचारों वाला जीवन साथी पसंद नहीं होता और मुक्त रूप से प्यार करना और पाना चाहते हैं। धनु राशि के पुरुष अपने लिए अधिक स्वतंत्रता चाहते हैं। ये अपनी पत्नी से अपने स्तर तक उठने की आशा करते हैं। हाव भाव के द्वारा उनको सरलता से वशीभूत किया जा सकता है। ये समान रूप से साहसी और प्रगतिशील साथी को चाहते हैं। स्वावलंबी नारी इन्हें अधिक अच्छी लगती है। यद्यपि धनु स्वभाव से अग्नि तत्व की राशि है, परंतु प्रेम के मामले में धनु राशि वाले विनम्र होते हैं। बदले में केवल प्रशंसा चाहते हैं। इनके जीवन में प्रेम और विवाह के अनेक प्रसंग आ सकते हैं।
ये विवाह करते जरूर हैं, लेकिन उसका ये कोई महत्व नहीं मानते हैं। इस राशि में उत्पन्न जातकों को सौर मास, चैत्र, श्रावण, ज्येष्ठ अथवा मार्ग शीर्ष में जन्मे स्त्री पुरुषों से विवाह अथवा मित्रता करना सुखदायक रहता है। धनु राशि के जातकों के लिए तीन का अंक भाग्यशाली होता है, इसलिए तीन अंक की श्रृंखला तीन बारह इक्कीस, तीस, उनचालीस, अड़तालीस, सत्तावन, छियासठ और पिछहत्तर शुभ होते हैं। इसके अलावा नौ अंक शुभ, चार सात आठ अंक सम और पाँच छः का अंक शुभ फलकारी है। यदि आप इन अंकों की शुभाशुभता को ध्यान में रखकर कार्य करें तो अवश्य आपको लाभकारी होगा। धनु राशि वालों में लेन देन, खरीदी बिक्री, जमानत या कोर्ट के कार्य से परेशानी पैदा होती रहेगी। यदि एक बार इन्हें जीवन में ठोकर लग जाए तो बाद में ये उस ओर पूर्ण सावधान रहते हैं। इनके पीछे खर्च हमेशा ही लगा होने से पैसा नहीं बचने पाता है। ये काफी बेफिक्री से व्यय करते देखे गए हैं। जीवन में किसी बड़े खर्च का मौका भी आता है, इससे ऋण होना भी संभव है। धन के संबंध में हर्षपूर्ण विनोद की भावना इनमें रहती है। ये आर्थिक हानि से पीड़ित व्यक्ति को भी हंसा देने की शक्ति रखते हैं। आर्थिक मामलों में इनका झुकाव कुछ बाधक परिवर्तनों से प्रभावित होता है। आयु बुद्धि के साथ साथ ये आर्थिक मामलों में कट्टर होते चले आते हैं। ये लोग यश के भूखे होते हैं और अपने धन को केवल उन्हीं कार्यों में खर्च करते हैं जिनमें उन्हें यश प्राप्त हो सके। वैसे ये कृपण स्वभाव के होते हैं और एक पैसा खर्च करने में भी इनका जी दुखता है। तो बंधुओं, ये था वीडियो धनु राशि के लिए संपूर्ण भविष्यवाणी का प्रथम भाग। आगे आने वाले और दूसरे, तीसरे, चौथे और पांचवें भाग के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी दबाएं और ऑल जरूर सेलेक्ट करें। वीडियो के कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें।